बावत है आपके अपनी यूटूब चैनल प्रेम ग्यान पर प्यारे विच्छों आपको पिछली बर मैं छोड़के गया था कोशन नम्मर 6 अब आभी कोशन नम्मर 7 इसमें भी हमें बताना है कि टू डिस्टिंटरियल रूट होगा की नहीं होगा भाई सबसे पहले तो इसको लिख लिजिए इस इस सेंथ पार्ट इसके पहले के सारे पार्ट हम कर चुके हैं समझ भाई बाग तो क्या है प्रश्न प्रश्न है रूट 2 x 2 x sqr minus 3 by root 2 x minus 3 by root 2 x plus 1 by 2 is equal to 0 root 2 x square minus 3 by root 2 x plus 1 by root 2 है क्या है 1 by root 2 is equal to 0 हम लिखेंगे on comparing, on comparing, on comparing क्या आ जाएगा, ax square plus bx plus c is equals to 0, हम जानते हैं, for real roots, b square minus 4ac, this should be greater than 0 for two distinct, for two distinct real roots, दो distinct real roots होने के लिए, क्या होना चाहिए, एक सिभी greater than 0, जो d की value आईगे, value put करो, answer पाँ, देखो दो जारा, d is equals to b square, तो b square की जगा, क्या लिखेंगे, minus 3 by root 2 का whole square, देख लो, b में यही है, minus 3 by root 2 का whole square, minus 4a की जगा क्या है, और a की जगा है, root 2, 4a की जगा है, root 2, और c की जगा क्या है, क्यारे बच्चो, c की जगा है, plus का 1 by root 2, यह और यह गया, आड़ गया की नहीं, 3 का square करेंगे, minus का, तो यह 9 आजाएगा, निसे का जाएगा, 2 आजाएगा, और क्या हैगा, minus का 4, ठीक है, यही है, जब और solve करोगे, तो 9 by 2, minus 8, तो क्या जाएगा, 1 by 2, which is greater than, च्विरो है, आधा भी तो 0 से बड़ा है, जब आधा 0 से बड़ा है, D is greater than 0, so it has two distinct real roots, ट्यारे बच्चो, आपको कोई भी वीडियो देखनी है, तो क्रम बद तरीके से मैंने अप्लोड किया हुआ, जब आप चाहेंगे, नीचे लिंक में है, तो 4.2, question number 1, question number 2, इस तरीके से करके मैंने लिखा हुआ है, तो है ना, तो वहाँ पे आपको असानी से मिल जाएगा, कि आप उन्हें, NCRT बुक खोल की बैठा देशे, for example, you are facing 4.2 में, question number 1 में, आपको 7th part में दिक्कत आ गए, तो जाएए, 7th part का लिंक है, वहाँ पे क्लिक कीजिए, और देखें, कैसे solution हमने किया हुए, कि आपको असानी से मिल जाएगा,